Class 10th maths. Real number. वास्तविक संख्याएं। हमको पढ़ना है। इसमें सबसे पहला नंबर आता है प्राकृत संख्याएं किसको कहते हैं। प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर्स। गिनती की संख्या को प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं। उदाहरण, गिनती कहाँ से शुरू होती है? एक से। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, dot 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 dot. गिनती कहाँ तक जाती है? इनफाइनाइट, यानी कि अनंत तक। या और दूसरा भी डिफाइन हम कह सकते हैं, जिन संख्याओं को किसी वस्तु के गिनने यानी कि काउंट के काम में लिया जाता है, उन्हें प्राकृतिक संख्याएँ कहते हैं। जैसे टेबल पर पाँच किताबें रखी है, मेज पर आठ पेंसिलें रखी है। डॉट डॉट इसी प्रकार कह सकते हैं। फिर से एक बार और हम लोग दोहरा लेते हैं। प्राकृत संख्याएँ यानी कि नेचुरल नंबर्स किसे कहते हैं? तो गिनती की संख्या को प्राकृत संख्याएँ कहते हैं। उदाहरण एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, डॉट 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 इनफाइनाइट तक जाता है। या दूसरा डिफाइन कह सकते हैं, जिन संख्याओं को किसी वस्तु के गिनने यानी कि काउंट के काम में लिया जाता है उन्हें प्राकृत संख्याएँ कहते हैं। जैसे टेबल पर पाँच किताबें रखी हुई है तो ये पाँच जो है ये प्राकृत संख्याएँ हैं। मेज पर आठ पेंसिलें रखी हैं तो इसमें आठ जो है ये कौन संख्याएँ हैं? तो प्राकृत संख्याएँ हैं। चलिए नेक्स्ट संख्याएँ हम लोग देखते हैं। दो नंबर, पूर्ण संख्याएँ, होल नंबर्स। ज़ीरो से अनंत तक की सभी धनात्मक प्राकृत संख्याएँ पूर्ण संख्या कहलाती है। जैसे ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, डॉट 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 डॉट, अनंत तक। चलिए आगे नेक्स्ट संख्याएँ देखते हैं हम लोग। तीसरा, सम संख्या। सम संख्याएँ इवन नंबर्स। ऐसी संख्याएँ जो दो से पूर्णतः विभाज्य विभाज्य यानी कि डिविजिबल हो सम संख्याएँ कहलाती है। जैसे ज़ीरो, दो, चार, छ, आठ, दस, डॉट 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 इत्यादि। आगे हम लोग देखते हैं चौथी संख्या, विषम संख्या। ऑड नंबर्स। ऐसी संख्या जो दो से पूर्णतः विभाज्य न हो उसे विषम संख्या कहते हैं। जैसे एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह डॉट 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 आदि या इत्यादि। चलिए आगे देखते हैं। पांचवा पूर्णांक संख्या, इंटीजर। इंटीजर्स। प्राकृत संख्याओं में शून्य एवं ऋणात्मक संख्याओं को मिलाने पर जो संख्याएँ प्राप्त होती है उन्हें पूर्णांक संख्या कहते हैं।
तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्राकृत संख्याओं। तो प्राकृत संख्या कहाँ से शुरू होती है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, डॉट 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 डॉट। फिर कहा प्राकृत संख्याओं में शून्य, यानी कि शून्य एवं ऋणात्मक संख्या। ऋणात्मक संख्या में जो ये सब है, यहाँ वन टू थ्री फोर, ये सब पॉजिटिव संख्या मतलब धनात्मक है, इसी में निगेटिव लगा देंगे, यानी कि ऋणात्मक minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, E भी डॉट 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 डॉट। इसी को हम लोग पूर्णांक संख्या कहते हैं। चलिए आगे संख्या देखते हैं। छह नंबर, अभाज्य संख्या, प्राइम नंबर। ऐसी प्राकृतिक संख्या जो सिर्फ, सिर्फ मतलब ओनली, स्वयं से और एक से विभाजित हो और किसी अन्य संख्या से विभाजित न हो, उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे दो। दो जो है सिर्फ़ एक से या स्वयं से विभाजित होती है और किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं होती है, इसलिए इसे अभाज्य संख्या कहते हैं। चलिए अगला देखते हैं तीन। तीन भी एक से या खुद से विभाजित है, स्वयं से विभाजित है, इसलिए इसको अभाज्य संख्या कहते हैं। फिर चार चार नहीं होगा, अगला होगा पाँच। पाँच भी एक से या खुद से विभाजित है। फिर नेक्स्ट होगा सात, इसी प्रकार डॉट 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 अनंत तक जाएगी। फिर से हम लोग एक बार और समझ लेते हैं। वह ऐसी संख्या जो एक से या खुद से विभाजित होती है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं, जैसे दो, तीन, पाँच, सात, डॉट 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 अनंत। चलिए आगे हम लोग नेक्स्ट संख्या देखते हैं, भाज्य संख्या, कंपोजिट नंबर। ऐसी संख्या जिसका दो से अधिक गुणनखंड यानी कि फैक्टर हो उसे भाज्य संख्या कहते हैं। जैसे चार, चार का देखिए दो से अधिक फैक्टर है, कैसे? तो एक से भी लग जाता है चार, दो से भी लग जाता है और चार से भी लग जाता है। तो देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन फैक्टर है, इसलिए इसको भाज्य संख्या कहते हैं। अगला हो जाएगा छः, छः का भी देखिए एक फैक्टर इसका, दो, तीन, छः, यहाँ भी देखिए दो से अधिक फैक्टर है, इसलिए इसको भी भाज्य संख्या कहते हैं। अगला देखते हैं हम लोग आठ, आठ एक से दो से इसका फैक्टर तीन नहीं चार होगा, फिर छः भी नहीं आठ होगा, इसका भी दो से अधिक फैक्टर है, इसलिए इसको भी भाज्य संख्या कहेंगे, इत्यादि।
परिमेय संख्या, रेशनल नंबर। ऐसी संख्या जिसे P बाय क्यू के रूप में लिखा जा सके उसे परिमेय संख्या कहते हैं, जहां P और Q पूर्णांक संख्याएं पूर्णांक संख्या होती है तथा Q जीरो के बराबर नहीं होता है। तो पूर्णांक संख्या हम लोग ऊपर देख चुके थे, लेकिन फिर से एक बार और हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। पूर्णांक संख्या कहते किसको है, इंटीजर्स नंबर। हाँ, तो हम बोले थे प्राकृत संख्याओं में, तो प्राकृत संख्या यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, dot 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 dot, यानी कि प्राकृत संख्या में शून्य और ऋणात्मक संख्या, ऋणात्मक संख्या मतलब माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच को मिला देने से जो संख्या बनती है उसे पूर्णांक संख्या कहते हैं। तो जहां P और Q जो है पूर्णांक संख्या होगा। जैसे एक उदाहरण हम हम लोग देख लेते हैं, जैसे तीन बाय पाँच परिमेय संख्या है तो हाँ है, क्यों? तो तीन और पाँच दोनों का दोनों पूर्णांक संख्या है। और इसका दूसरा शर्त है जो Q जो है कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, तो Q भी जो है जीरो के बराबर नहीं है, पाँच है, तो इसलिए यह परिमेय संख्या है।
ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं जैसे माइनस सेवन बाय टेन परिमेय संख्या है, तो देखिए यहाँ सेवन, सेवन भी जो है आगे डॉट डॉट लिखा हुआ है तो सेवन तो आएगा ही, माइनस सेवन, और टेन भी आएगा ही, तो ये के दोनों को दोनों पूर्णांक संख्या है तथा क्यू जो है इसका नीचे वाला जो है जीरो के बराबर नहीं, इसलिए यह भी परिमेय संख्या है। चलिए अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में।